हेलो फ्रेंड, सुशोभिता के किचन में आपका स्वागत है। ये देखो, आज हम लाए हैं आपके लिए आंवले की कैंडी बनाना। ये आंवले की कैंडी बाज़ार में तो बहुत मिलती है, हम आपको घर पे बनाने ही बता रहे हैं। ये देखिए, दोनों तरह की हम, हमने ये बनाई है। आप चाहें तो इसे चीनी में इस तरह से लपेट कर भी रख सकते हैं, चाहें आप सिंपल सादा भी रख सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है आंवला, तो आंवले की कैंडी बहुत ही अच्छी रहती है। आइए शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने ये करीब 500 ग्राम हमने आंवले लिए हैं। इनको अच्छी तरह से धो के और सुखा लिया है। अब इनको हमने आधा गिलास पानी डाला है और उसमें ये हम इसको एक सीटी लगा देंगे। और इसमें बस एक सीटी ही लगानी होगी, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा देर तक नहीं रखना है। आप चाहें तो भगोने में या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। और उसमें भी बस थोड़ी सी देर उबालना होता है। ये देखिए, उबल गए हैं हमारे। इनको अब हम निकाल लेते हैं। अच्छी तरह से छलने में इनका पानी हम निकाल के अलग कर लेते हैं पानी। इस पानी को फेंकना नहीं है, इस पानी को भी उठा कर रख लेना है। और ये देखिए, ये बिल्कुल इनको हमने तौलिए पर सुखा लिया था, बिल्कुल सूखे से हो गए, इनका पानी सब निचुड़ गया है। तो आधा घंटे के लिए हमने इनको पंखे की हवा में रख दिया था। अब इस तरह से काट कर हम इनके सबके पीस बना लेते हैं, बना लिए। ये देखो, अब इनको हम मिक्सी के जार में डाल लेते हैं। इसमें डाल रहे हैं हम आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच डाल रहे हैं हम सादा नमक। और इसमें दो चम्मच हम अदरक को ग्रेट किया हुआ है, अदरक डाल रहे हैं। अब इसको हम ग्राइंडर में पीस लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए, अगर इस तरह से रह जाए और ये इसमें पानी नहीं डालना है आपको और नहीं पिस पाए तो आप इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें तो वो अच्छी तरह से पिस जाएगा। इसलिए हमने बीच में आधा पीस कर भी आपको दिखा दिया था। और बनाना शुरू करते हैं। इसमें हम डायरेक्ट जो पिसा हुआ आंवला था, पेस्ट आंवले का, उसको डालते हैं। और सारे पेस्ट को डालने के बाद में इसमें अब हम डालेंगे चीनी। चीनी का आप ये ध्यान रखें कि अगर 500 ग्राम आंवले थे तो कम से कम 500 ग्राम ही चीनी आपको रखनी होगी।
उससे कम आपकी नहीं रहनी चाहिए, बेशक ज़्यादा बेशक हो जाए। और इसमें आपको ज़रूरत लगे तो एक या दो चम्मच पानी डाल सकते हैं, वरना इसको ऐसे ही धीरे धीरे मेल्ट करें और ये मेल्ट हो जाता है। ये देखिए, ये धीरे धीरे चीनी ने पानी छोड़ दिया और ये ऐसे ही हो गया है। हमें कोई इसमें ध्यान रखें, बिल्कुल भी पीसते वक्त भी जहाँ तक भी हो पानी ना डालें और बाद में भी कोई पा, पानी नहीं डालना। इसको दस मिनट ऐसे ही उबाला है हमने, उसके बाद में इसमें हम डाल रहे हैं। ये देखिए कॉर्नफ्लेक्स दो चम आधा किलो में मैं आपको बता दूँ, आधा किलो आंवले में दो चम्मच आप डालिएगा। एक चम्मच भी डाल सकते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि एक चम्मच डालते हैं तो उससे वो अच्छी तरह जमती नहीं है तो आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं। ये एक नींबू हमने काट के रखा हुआ था, उसका हमने पानी रस निकाल लिया था। अब नींबू का रस इसमें हम डाल लेते हैं। और अब इसको इस तरह से ही चलाते हैं। और इसमें एक चम्मच हमने घी डाला था। वो वीडियो बीच में शायद हमारी कट गई थी तो वो शायद आप नहीं देख पाए। एक चम्मच इसमें घी ज़रूर डालें। घी डालेंगे तो उससे ये जमने में भी अच्छा रहेगा और नीचे जले लगेगा भी नहीं। और इसी तरह से इसको चलाते रहना है। धीमी गैस पर ही रखें आप। और आपको मैं बता दूँ कि फ्लेम का जो बड़े वाला चूल्हा है उस पर रखें और बिल्कुल स्लो, मीडियम पर भी ना रखें, बिल्कुल धीमी गैस पर रखें। और ये देखिए इतना गाढ़ा हो गया है। और इसको अब उस पर आप लगा कर भी देखें तो ये बिल्कुल भी बहता, बह नहीं रहा है इतना। अब इस, ये देखो इस तरह से ले भी रहे हैं इसमें तो ये बिल्कुल भी, ये देखो ये पहचान है इसकी कि ये ज़रा भी इस पे से गिरेगा नहीं, बहेगा नहीं, इतना गाढ़ा आपको करना है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होना हमने रख दिया है, थोड़ा सा ठंडा हो गया तब तक हम प्लेट में अच्छी तरह से घी लगा लेते हैं। ऐसा घी जो लगाएं तो आप बहुत थोड़ा ज़्यादा ही लगाएं ताकि ये आराम से हट जाएं, वरना ये चिपक जाते हैं। आप चाहें तो बिना प्लेट के उसमें भी बना सकते हैं आप।
बटर पेपर में, लेकिन हमने प्लेट में ही बनाया है क्योंकि ये एक आसान तरीका होता है, देसी तरीका होता है इसमें आराम से। और ये हमने प्लेट में चीनी को पीस के रखा हुआ है। तो चाकू को बीच बीच में चीनी से लगा देते हैं और उसी तरह से हमने ये काट लेते हैं। इसको हमने प्लेट में रखने के बाद में करीब एक घंटा ठंडा करने के लिए रख दिया था। एक घंटे बाद अब हम इसको काट रहे हैं। और ये देखो काट काट कर हम दिखाते हैं कैसे अच्छे पीस आ गए हैं। बहुत ही अच्छी हेल्थ के लिए होती हैं और टेस्टी भी बहुत होते हैं। इसको आप देख लीजिए और बनाइएगा ज़रूर। और आपकी अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। और ये चीनी के जो पाउडर है उसमें इस तरह से भिगो भिगो के डो डो बार बार उसमें चारों तरफ़ घुमा के अच्छी तरह से लगा के ऐसे रखिएगा ज़रूर। ये देखिए बिल्कुल ये ओरिजिनल इस तरह से ही बन गई हैं। ये हमने थोड़ी सी बिना उसमें चीनी लगाए हुए बचा ली हैं आपको दिखाने के लिए और कलर इनका दिखाने के लिए और ये हमने चीनी में इस तरह से खूब अच्छी तरह से लगा दिया है। और देखिए कैसे अच्छे पीस आ गए हैं। आप चाहे तो और छोटे छोटे पीस भी काट सकते हैं।